तो अभी हो रहा है टाइम साढ़े ग्यारह बजे का और मेरा मन किया कि एक मिनट आपसे बात कर लूँ कि मैं साढ़े ग्यारह बजे बैठ के क्या कर रही हूँ। तो अभी तो मैं नहा के आई थी, ग्यारह बजे मैं नहाई थी। गर्मी बहुत लग रही थी, एसी भी चला रखा है देखो, और फिर भी बहुत गर्मी हो रही थी। तो नीचे से आई खाना वाना बना के, तो पहले एसी खोला और फिर नहाई, तो इतना थोड़ा सा कमरा ठंडा हो गया। और अभी मैं कर रही थी सूट पे तुरपन इस पे, और टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह का, अभी दिखाती हूँ मैं आपको। और फ़ोन में वीडियो चला रखी थी किसी फ्रेंड्स की जैसे जिनकी वॉच करती हूँ, और साथ में तुरपन भी कर रही थी बैठ के। तो अभी दिखाती हूँ टाइम कितना हो गया है। देखो पूरे साढ़े ग्यारह हो चुके हैं रात के। और अभी मैंने ना पैरों के नेल पेंट भी लगाई थी, नहा के आई ना तब छूट रखी थी पैरों की, तो मैंने नेल पेंट भी लगा ली थी। बताना आप कैसी लग रही। कई दिन से पैर ऐसे ही थे तो मैंने कहा ला लगा लेती हूँ, तो अब के ये कलर लगा लिया, रेड वाली लगाती हूँ वैसे मैं ज़्यादा, अब के ये वाली लगा ली। तो चलो अभी कर लेती हूँ मैं अपना फ़ोन का बाकी का काम, और फिर उसके बाद मिलेंगे आपसे। गुड मॉर्निंग फ्रेंड। तो फिर ये अगले दिन सुबह की क्लिप है, और बस सुबह उठ के मैं नहाई वगैरह थी, और फिर आज थी अमावस्या, तो मैं उसी की तैयारी कर रही थी। इधर सेवई बनाई थी, इस वाली गैस पे मैंने रख रखी थी, और दूसरी गैस पे करसी कर रही थी, वो भोग लगाने के लिए अंगारी कर रही थी, तो मैंने गैस पे रख रखी थी। और सेवई हमारी बन गई थी, बस बनने वाली थी। और आटा लगाया था, ये मैंने दो पेड़ी निकाली थी, गाय की रोटी बनाऊंगी भोग लगाने के लिए। और जब तक दिया वगैरह ये डाल लिया था मैंने, पानी का लोटा और दिया रख लिया था, करसी और हो जाए फिर दो रोटी गाय की निकाल के भोग लगा देंगे। तो यहाँ पे हो गई है हमारी मावस की पूजा। जो भी मावस का जैसे हम भोग लगाते हैं, आपके यहाँ कैसे होती है पता नहीं, हमारे इसी तरीके से करते हैं। और फिर ये है दोपहरी का तो खाना लग गया मेरा, सेवई और रोटी, और फिर मैंने बनाई थी पनीर की सब्जी। सेवई तो सुबह ही बना ली थी। तो ये हमारा लंच है, चलो आप भी आ जाओ लंच करने के लिए। तो ये क्लिप है पाँच दिन पहले की कम से कम। तो मैं यहाँ पे कर रही थी पंखा साफ, पंखा गंदा हो रखा था, हॉल का भी और ये भी दोनों गंदे हो रखे थे, रूम का भी, क्योंकि गैस चलती है तो ये पंखा जल्दी से गंदा हो जाता है। तो पहले अलमारी के ऊपर से साफ़ किया था, तो फिर मैं पंखे के ऊपर से साफ़ कर रही थी। और जैसे मैं पंखा साफ़ कर रही थी उसके बाद जो हुआ वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगी वीडियो में। फिर उसके बाद मैंने कोई वीडियो भी नहीं बनाया दो दिन तक, और बाहर का पंखा भी साफ़ नहीं किया, बस अंदर का ही पंखा साफ़ हुआ था। और उसके बाद फिर जो हुआ वो अभी बताती तो अभी बताती हूँ मैं क्या हुआ था। जैसे मैं पंखा साफ़ कर रही थी, दिन का टाइम हो रहा था, खाना पीना सब हो गया था, और मैंने कहा था, सोचा था थोड़ी सी सफाई कर लेती हूँ, जैसे अलमारी वगैरह के ऊपर से, और पंखा गंदा हो रखा था। तो पहले मैंने अलमारी के ऊपर से साफ़ किया और फिर मैंने पंखे के लिए संजीव को चढ़ा दिया था बेड पे कुर्सी रख के। तो संजीव ने कहा, मम्मी मैं तो पंखे के ही टच हो गया, हाइट जैसे उसकी मेरे से ज़्यादा है। तो उसने कहा, मम्मी मैं पंखे के टच हो गया। मैंने कहा तो चल ठीक है, तू उतर के नीचे आ जा, मैं कर देती हूँ साफ़। तो मैंने उसे उतार दिया और मैं पंख मैं कुर्सी पे चढ़ गई, बेड के ऊपर कुर्सी रखी हुई थी। तो फिर मैं उस पर चढ़ के पंखा साफ़ कर रही थी, पंखा बस साफ़ हो ही गया था। तो फिर संजीव ने थोड़ी सी वीडियो भी बनाई थी, क्लिप भी, मैं पंखा साफ़ कर रही थी तो साफ़ हो ही गया था। मैं उसे फिर बोल रही थी दोबारा से, मैंने कहा पंखा साफ़ हो गया, अब आजा साफ़ पंखे की क्लिप बना ले, अभी तो गंदे की बनाई थी। तो उसने कहा ठीक है। बस वो फ़ोन लेके आ ही रहा था, तो मैं कुर्सी पे से एकदम से जैसे हिली, तो पता नहीं मेरा पैर कैसे हुआ, कुर्सी कैसे हिली और कुर्सी एकदम से टूट गई और मैं बेड से और कुर्सी से दोनों से नीचे आई। वो तो संजीव जैसे ही अंदर आ रहा था वीडियो बनाने के लिए, तो उसने मुझे पकड़ लिया, एकदम से नीचे नहीं गिरी। जैसे पहले उसने हाथ लगा लिया तो पहले उसने रोक लिया, एकदम से नहीं गिरी, धीरे धीरे नीचे गिरी, तो इसलिए ज़्यादा चोट नहीं लगी, नहीं तो हाथ पैर में फ्रैक्चर भी आ सकता था, क्योंकि गिरी इस तरीके से थी, चेयर टूटी और चेयर से सीधा बेड से एकदम से नीचे, तो संजीव एकदम से आ गया तो उसने हाथ लगा लिया और पूरी कुर्सी टूट गई। <laughs> कुर्सी के तो चार टुकड़े हो गए। तो गिर मतलब हादसा होते होते बच गया, चोट नहीं लगी, बस थोड़ी सी जैसे गिरी तो थोड़ा तो भाई लगना ही था जब गिरी थी, तो पैर पे नीलक पड़ गई थी और पैर पे लगी थी थोड़ी सी खरोंच और नीला हो गया था, तो इसलिए फिर बस वो आया तो था वीडियो बनाने, लेकिन फिर वीडियो भी नहीं बनाई मैंने, फिर खुद भी नहीं बनाई दो दिन तक कोई वीडियो। तो ये छोटी सी क्लिप बन रखी थी, मैंने कहा ऐड भी कर देती हूँ और आपको बता भी देती हूँ क्या हादसा हुआ था। वो तो शुक्र करो मैं संजीव को चढ़ा रही थी, वो नीचे उतर गया, नहीं तो बेचारा वो गिर जाता, मैं गिर गई तो चलो कोई बात नहीं, तो बचा लिया उसने। फिर कहता है कि मम्मी मैंने बचा लिया तुम्हें, मैंने कहा हाँ। तो उसने मुझे पकड़ लिया था तो चोट नहीं आई थी। और आज मैं वीडियो एडिट कर रही थी तो वो क्लिप दिख गई मेरे को, तो फिर मैंने सोचा चलो इसे भी ऐड कर देते हैं। जब पूरा vlog तो बन नहीं पाया था, मैंने तो सफाई करती कुछ बनाती, लेकिन वो वहीं रुक गया पंखे के ऊपर ही।
उसके बाद कुछ बन नहीं पाया और हॉल का पंखा तो अभी तक भी साफ़ नहीं हुआ है, क्योंकि दोबारा चढ़ने की फिर मैंने कोशिश नहीं करी। मैंने कहा करूँगी, रुक जाओ, दो चार दिन बाद करते हैं अब तो अभी नहीं किया है। और हॉल का ज़्यादा जल्दी गंदा होता है ना, किचन है ना वहाँ तो बहुत जल्दी गंदा होता है और ऊपर का बिल्कुल भी गंदा नहीं होता, ऊपर का चाहे मैं कभी भी साफ़ ना करूँ, देखो अभी दिखा रही ऊपर का तो मैं बहुत दिन बाद जैसे हल्का सा कपड़ा मारती हूँ जब रूम की सफ़ाई कर रही हूँ, और नीचे के तो हर पंद्रह दिन में बिल्कुल गंदे हो जाते हैं साफ़ करने वाले। तो वही ऐसा हुआ। और मैं हर बार ऐसे ही करती थी बेड पे चेयर रख के, पर पता नहीं ज़्यादा भारी हो गई। <laughs> वेट बढ़ गया। संजीव कह रहा, मम्मी तुम्हारा वेट बढ़ गया और कुर्सी भी टूट गई। मैंने कहा हाँ बेटा। तो चलो फिर इसके साथ ही vlog का एंड करते हैं। काफ़ी सारी बात भी होगी और फिर वीडियो भी लंबा हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। लाइक करना, कमेंट करना और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और मिलेंगे एक अच्छे से vlog के साथ। बने रहे हमारे साथ।